Hello guys, welcome to M S classes. इस वीडियो में हम amu preparation के पार्ट 7 को देखेंगे और ये जानेंगे कि Aligarh मुस्लिम यूनिवर्सिटी में उर्दू सब्जेक्ट से किस तरीके का हमसे सवालात किया जाता है और हम उसका किस तरीके से आसानी के साथ जवाब दे सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल है, नज़्म बच्चे की दुआ का शायर कौन है? आपको चार ऑप्शन दिया जाता है। Option A Ismail Merathi, option B Altaf Hussain Hali, option C Afsar Merathi, option D Allama Iqbal. जिसमें से ऑप्शन ए इस्माइल मेरठी हमारा सही आंसर है। सवाल नंबर 2, बुद्ध मज़हब की तबलीग किसने की? यानी ये सवाल किया जा रहा है कि बुद्ध मज़हब का बानी कौन है, यानी उसको किसने फैलाया उस मज़हब को। तो इसका जवाब है, जवाब नहीं सॉरी, हमारे पास इसके लिए भी चार ऑप्शन दिया गया है। नंबर 1 में है अशोक, नंबर 2 में है गुरु नानक, नंबर 3 में है तुलसीदास और नंबर 4 में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये चार ऑप्शन हमको दिया गया है, जिनमें से ऑप्शन सी यानी तुलसीदास ये जो है हमारा ऑप्शन सही है। सवाल नंबर 3, हकीम अजमल खां कहाँ पैदा हुए? ये सवाल है। हमारे पास चार ऑप्शन है। Option A Lucknow, option B Delhi, option C Hyderabad, option D Calcutta. तो हमारे पास इन चार ऑप्शन में से ऑप्शन नंबर बी जो है हमारा ये सही आंसर है। सवाल नंबर 4, कानून की जमा क्या है? यानी कानून एक वाहिद यानी सिंगुलर लफ्ज़ है, इसका जमा क्या आता है यानी प्लुरल लफ्ज़ क्या आता है आपको बताना है। आपको इसमें चार ऑप्शन दिया गया है। मकनता ऑप्शन ए है, ऑप्शन बी में मकनून, ऑप्शन सी में कवानीन और ऑप्शन डी में मुकन्निन। ये चार ऑप्शन है जिसमें से ऑप्शन सी हमारा सही है। सवाल नंबर 5 है, रिसाला तहज़ीबुल अखलाक किसने जारी किया था? ये एक रिसाला है जो एक छोटी सी किताब चह की शक्ल में आती है। तो इसके बारे में आपसे सवाल किया जा रहा है कि इस किताब को या इस किताबचे को जो है किसने जारी किया, किसने इसको ईजाद किया है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए हाली जो कि शायर हैं, ऑप्शन नंबर बी मोहसिनुल मलिक और ऑप्शन नंबर सी शिबली और ऑप्शन नंबर डी है सर सैयद अहमद ख़ां। ये चार ऑप्शन में से ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या है, सही है। सवाल नंबर सिक्स, साइंस डे किस रोज़ को मनाया जाता है? ये सभी लोगों को आमतौर पे पता ही होगा, फिर भी हम देख लेते हैं। इसमें भी चार ऑप्शन दिया गया है, 28 फरवरी, 18 नवंबर, 17 अक्टूबर, 26 जनवरी। इनमें से ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या है, सही रहेगा। तो मोटी मोटी बातें भी पूछी जाती है, लेकिन अक्सर बारीक बारीक सवाल amu में किया जाता है और अक्सर जगहों पर जितने भी बड़े बड़े इम्तिहानात होते हैं वहाँ पर अक्सर बारीक बारीक बातें पूछी जाती है। आप देखते होंगे कि आईएएस वगैरह का जो इंटरव्यू लिया जाता है उसमें भी बहुत ही बारीक बारीक चीज़ पूछ दिया जाता है। तो आम तौर पे हमें जब इम्तिहान देने जाना चाहिए तो हमें बारीक बारीक चीज़ों को देखकर जाना चाहिए। मोटी मोटी बातें तो अक्सर लोगों को याद रहती है। अब हम आगे चलते हैं। सवाल नंबर सेवन, कुछ लफ्ज़ों के सामने उसके मुतज़ाद लिखे हुए हैं, उनमें कौन सा सही नहीं है? यानी हमसे ये पूछा जा रहा है कि यहाँ पर चार लफ्ज़ दिया गया है, शिमाल, मजबूत, मौत, खुशी। ये चार लफ्ज़ है, इसका इन चारों का उल्टा लफ्ज़ भी दिया गया है, जुनूब, मुस्तहकम, हयात, गम। तो इनमें से कौन सा लफ्ज़ जो है गलत है, ये हमसे पूछा जा रहा है। उल्टा लफ्ज़ में से कौन सा लफ्ज़ जो है गलत है? तो आप यहाँ पर देखिए, शिमाल का उल्टा लफ्ज़, अपोजिट लफ्ज़ जुनूब होता है, मजबूत का उल्टा लफ्ज़ मुस्तहकम, ये बात गलत है, इसलिए हमारा ये क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। क्यों? इसलिए कि मजबूत का माना होता है पुख्ता और मुस्तहकम का माना भी होता है पुख्ता, तो दोनों का माना सेम है, यानी दोनों अपना माना सेम बताता है। उल्टा लफ्ज़ इसमें कोई उल्टा माना नहीं बता रहा है, इसलिए जो है क्या कहेंगे हम इसको, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही है। बाकी सब ठीक है। मौत का उल्टा लफ्ज़ हयात होता है, खुशी का उल्टा लफ्ज़ गम होता है, तो हमारा ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, सही होगा। सवाल नंबर एट, रुबाई में कितने मिसरे होते हैं? ये आमतौर पर पूछ दिया जाता है। रुबाई का मतलब ही होता है चार। तो अगर ऑप्शन दिया जाए आपसे कि रुबाई में कितने मिसरे होते हैं और आपको ऑप्शन दे दिया जाए दो, तीन, चार, छः, तो हमेशा क्या है आपको चूज़ करना है, किसी भी ऑप्शन में हो, लेकिन आपको चार वाला ऑप्शन चूज़ करना है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर ए था दो, ऑप्शन नंबर बी है तीन, ऑप्शन नंबर सी है चार, ऑप्शन नंबर डी है छः। लेकिन अब कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन नंबर सी हमारा सही है।
सवाल नंबर 9, सर सैयद का सन पैदाइश क्या है? यह भी अक्सर पूछ दिया जाता है कि सर सैयद अहमद ख़ान साहब किस रोज़ पैदा हुए थे और किस सन में पैदा हुए थे। इसका सब लोग बच्चा बच्चा भी जानता होगा जो स्कूल में पढ़ता है। खैर हम देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए है हमारा 1901, ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ सत्तावन, ऑप्शन नंबर सी अठारह सौ छत्तीस, ऑप्शन नंबर डी अठारह सौ सत्रह। तो हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है सही है। अब हम आगे चलते हैं। सवाल नंबर 11 है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फ़ातिमा सरदार हैं, और किस चीज़ की सरदार है आपको ऑप्शन दिया जा रहा है। चार ऑप्शन दिया गया है, इन चारों ऑप्शन में से कोई एक को चुनना है। फ़ातिमा के बारे में फरमाया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मेरी जो बेटी है फ़ातिमा ये सरदार है, लेकिन कहाँ की सरदार है आपको यहाँ से नीचे चुनकर बताना है। नंबर 1 अरब की औरतों की, नंबर 2 मक्का की औरतों की, नंबर 3 दुनिया की औरतों की, और नंबर 4 जन्नत की औरतों की। ऑप्शन नंबर डी हमारा इसमें क्या है, सही है। सवाल नंबर 12, अखबार इनकलाब के एडिटर कौन मुकर्रर हुए? ये इनकलाब उर्दू जो पेपर है उसका एडिटर कौन है इसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए है Subhash Chandra Bose, option number B Maulana Abul Kalam Azad, option number 3 Maulana Shibli Nomani, option number D Maulana Barkatullah Bhopali. ये ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या है, सही है। यही इनकलाब के एडिटर मुकर्रर हुए थे। और बाकी जो नाम है ऐसे ऐसे नाम दे दिया जाएगा, जैसे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, बड़े बड़े लोगों का नाम दे दिया जाता है स्टूडेंट्स को फंसाने के लिए, ताकि जिसको पता नहीं है अगर कोई तुक्का लगाता है तो बड़े बड़े लोगों का नाम देखकर हो सकता है इसमें से कोई एक तुक्का लगा दे, तो इसलिए ये मशहूर मशहूर नाम दिया जाता है। सवाल नंबर 13 है, मुद्दाई का क्या मतलब होता है? मुद्दाई का आसान माना में आप समझें, आसान भाषा में इसका मतलब दावा करने वाला, हक जताने वाला, जिसको यहाँ पर नीचे भी दिया गया है। तो अब इसमें भी चार ऑप्शन आपको दिया गया है, गवाही देने वाला, ऑप्शन नंबर बी है चुगली करने वाला, ऑप्शन नंबर सी इंसाफ करने वाला, ऑप्शन नंबर डी हक जताने वाला। ये ऑप्शन नंबर डी हमारा इस सवाल का आंसर है। मुद्दई का मतलब ही होता है दावा करने वाला, अपने हक के बारे में किसी भी चीज़ का दावा करेगा। जैसे कि हम लोग दावा करते हैं, कोई पूछता है हमसे कि भाई ये कलम किसका है, तो हम कहते हैं कि ये कलम मेरा है, तो मैं दावा कर रहा हूँ, मैं अपना हक जतला रहा हूँ कलम के ऊपर। तो इसलिए कहा जाता है मुद्दई का क्या मतलब है, हक जताने वाला।
सवाल नंबर फोर्टीन, सर सैयद अहमद ख़ां कहाँ पैदा हुए थे? अलीगढ़, दिल्ली, बदायूं, मुरादाबाद। ये चार ऑप्शन है जिसमें से हमारा ऑप्शन नंबर बी क्या है, सही है। इसके अंदर भी अगर आप इस सवाल के अंदर देखेंगे तो सर सैयद अहमद ख़ां कहाँ पैदा हुए और उसके बाद में सबसे पहला ऑप्शन जो हमें दिया गया है अलीगढ़ दिया गया है। इससे पता चलता है कि स्टूडेंट्स को किस तरीके से फंसाया जाता है। जिसको पता नहीं है और, और वो तुक्का लगाना चाहता है तो डायरेक्ट वो समझेगा कि अलीगढ़ का बानी वही है, हो सकता है अलीगढ़ में पैदा हुए होंगे, इसलिए वो डायरेक्ट क्या लगा देगा, अलीगढ़ को, अलीगढ़ पे टिक लगा देगा। हालांकि ये आंसर उसका सही नहीं होगा और इस तरीके से वो इम्तिहान में फ़ेल हो जाता है। तो अगर आप इस जो सीरीज़ को हम लोग बना रहे हैं, अगर इस सीरीज़ को अगर आप अच्छे तरीके से देख कर जाते हैं तो उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कि आप हंड्रेड परसेंट पास होकर उर्दू सब्जेक्ट में आएंगे। तो ये हमारा ये क्या है, सवाल नंबर फोर्टीन था, जिसमें आंसर क्या सही था, सवाल नंबर बी, यानी सर सैयद अहमद ख़ान दिल्ली में पैदा हुए थे। सवाल नंबर फिफ्टीन, बी अम्मा कौन थी? ये एक सवाल है जो बुक से किया गया है, किताब से किया गया है। बी अम्मा कौन थी यहाँ पर पूछा जा रहा है। So option number A Rafi Ahmad Kidwai, option number B Mohammad Ali की वालिदा, ऑप्शन नंबर सी बदायूं बदायूनी की वालिदा, ऑप्शन नंबर डी अल्लामा इकबाल की वालिदा। ये चार ऑप्शन दिया गया है जिसमें से ऑप्शन नंबर बी हमारा सही है। इसमें भी आप देखिए अल्लामा इकबाल साहब का नाम ले लिया गया है, तो आप देखकर अच्छे तरीके से जाएं। सवाल नंबर सिक्सटीन, अजीमाबाद किस शहर का नाम था? तो ये हम लोगों को पहले से पता है, बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगा, लेकिन हम लोगों को पहले से पता है इसलिए कि हम लोग पटना में पढ़ चुके हैं। लखनऊ, फिरोज़ाबाद, पटना, इलाहाबाद, ये चार ऑप्शन दिया गया है जिसमें से ऑप्शन नंबर सी सही है। पटना का पुराना नाम अजीमाबाद था, लेकिन बाद में उसको बदल कर पटना रख दिया गया है। अगर हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा।